आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो दोस्तों, आज का हमारा प्रश्न है, यदि रेखाएँ चार एक्स प्लस पी वाई बराबर छः तथा बारह एक्स प्लस नौ वाई बराबर पंद्रह समानांतर हैं तो p का मान होगा। तो यहाँ में चार विकल्प रखे, एक बटे तीन, तीन, छः या माइनस तीन। तो देखिए हम बताना है कि कौन सा विकल्प सही है। तो यहाँ अपने पास देखिए दो रेखाएँ दे रखी है, एक रेखा दे रखी है अपने पास चार एक्स, चार एक्स प्लस पी वाई बराबर छः और दूसरी जो रेखा दे रखी है, या फिर देखिए हम इसको छः को इधर ले आए तो ये हो जाएगा अपने पास माइनस का छः इक्वल टू जीरो ना, छः इधर धनात्मक था, इस पक्ष में आगे ऋणात्मक हो गया। और दूसरी रेखा की बात करें तो ये दे रखा है अपने पास बारह एक्स है ना, प्लस अपने पास नौ वाई, तो नौ वाई और पंद्रह इस पक्ष में आएगा तो माइनस का पंद्रह बराबर जीरो हो जाएगा। अब देखिए ये अपने पास समानांतर है, तो हम जानते हैं कि अपने पास रेखिक युग्म समीकरण समानांतर कब होता है। तो देखिए हम जानते हैं कि अपने पास रेखिक युग्म समीकरण a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो और a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। देखिए अपने पास जीरो हल रखता है कब, जब अपने पास a one by a two जो हो वो अपने पास बराबर हो b one by b two और बराबर नहीं हो c one by c two ना। तो यहाँ अपने पास हम कह सकते हैं कि इस रेखिक समीकरण युग्म के कोई हल नहीं होता। और कोई हल कब नहीं होता, जब अपने पास रेखाएँ क्या होती है, समानांतर होती है। जैसे कि अपने पास मान लीजिए एक रेखा ये है, एक रेखा ये है, तो एक दूसरे को कहीं नहीं काटेगी, कहीं नहीं काटेगी, तो अपने पास समानांतर है, समानांतर रहता है, अपने पास कोई हल नहीं है। तो यहाँ अपने पास हम लिख देंगे कि जो रेखाएँ होगी वो अपने पास कैसी होगी, वो अपने पास समानांतर होगी, है ना, समानांतर होगी। तो यहाँ अपने पास देखिए हम ए वन ए टू इनके मान लिख लेते हैं। तो देखिए यहाँ हम देख सकते हैं कि ए वन जो है पहले समीकरण में एक्स का गुणांक चार हो जाएगा, बी वन जो है वो अपने पास पहले समीकरण में y का गुणांक p हो जाएगा और सी वन अपने पास अचर पद माइनस का छः आ जाएगा। ए टू जो है वो अपने पास x का गुणांक बारह आ जाएगा, बी टू जो है वो अपने पास y का गुणांक नौ आ जाएगा और सी टू जो है वो अपने पास अचर पद माइनस का पंद्रह आ जाएगा, है ना। तो देखिए हम सबसे पहले a one by a two का मान निकाल लेते हैं। तो a one by a two बराबर हो, बराबर है अपने पास चार बटे बारह के, जो अपने पास एक बटे तीन के बराबर आ गया। B one by b two की बात करूँ तो b one by b two अपने पास हो जाएगा पी बटे नौ के बराबर, और सी वन बटे सी टू की बात करूँ तो ये दे रखा है अपने पास माइनस छः बटे माइनस पंद्रह, तो माइनस से माइनस कैंसिल होके ये अपने पास तीन का भाग जाएगा, तो तीन दूनी छः, तीन पाँच पंद्रह ना, तो दो बटे पाँच के बराबर आ गया। तो हम देख सकते हैं कि रेखाएं समांतर होने के लिए समांतर जो A one by A two है उसको B one by B two के बराबर और C one by C two के नॉट इक्वल होना पड़ेगा। तो यहाँ अपने पास हम देख सकते हैं कि एक बटा तीन अपने पास A one by A two, B one by B two अपने पास पी बटे नौ, तो ये इसके बराबर होगा और नॉट इक्वल टू होगा अपने पास दो बटे पाँच के। तो यहाँ से अपने पास देखिए नौ इधर जाएगा तो p बराबर क्या आ जाएगा, देखिए इसको हल करेंगे तो नौ इधर जाएगा तो p बराबर आ जाएगा अपने पास नौ बटे तीन। तो यहाँ से अपने पास p बराबर कितना आ गया, p बराबर अपने पास तीन आ जाएगा। तो p बराबर तीन के लिए अपने पास क्या होगा, p बराबर तीन के लिए अपने पास रेखिक युग्म समीकरण के p बराबर तीन के लिए अपने पास रेखिक युग्म समीकरण जो होगा वो अपने पास समानांतर होगा। तो यहाँ अपने पास p बराबर तीन जो है वो अपने पास दूसरे विकल्प में दे रखा है, तो ये हमारा सही उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद दोस्तों, मेरा आंसर हो गया।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।